नमस्ते। एट्रियल फिब्रिलेशन एक रिदम डिसऑर्डर है जिसको लेकर बहुत लोगों को काफ़ी कन्फ्यूज़न रहता है और ट्रीटमेंट को लेकर भी काफ़ी जिज्ञासा भी रहती है, डर भी रहता है कि नेक्स्ट क्या होने वाला है। बिकॉज एट्रियल फिब्रिलेशन अगर आप गूगल करेंगे तो उसमें मिलेगा कि आपको स्ट्रोक होने के रिस्क बढ़ गए हैं, आपको स्ट्रोक हो सकता है। सो, इस बारे में आज हम लोग इस हार्ट बीट एपिसोड में डिस्कस करेंगे। So let us know what is atrial fibrillation. So atrial fibrillation एक रिदम डिसऑर्डर होता है जिसमें हार्ट के अपर चैम्बर जो एट्रियम है वो इरेगुलरली कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है। कॉन्ट्रैक्शन से उतना प्रॉब्लम नहीं होता है जितना प्रॉब्लम इसमें क्लॉट बनने के कारण होता है। जब भी हार्ट इरेगुलरली कॉन्ट्रैक्ट करता है, खासकर अपर चैम्बर, उसमें एक एक लोकेशन होता है जिसको कहते हैं लेफ्ट एट्रियल अपेंडेज। ये एक लोकेशन होता है जहाँ पर क्लॉट बनने के रिस्क बढ़ जाते हैं एट्रियल फिब्रिलेशन में। सो, जो मरीज जिन लोगों को एट्रियल फिब्रिलेशन हो रहा है उसमें ये क्लॉट आने के रिस्क रहते हैं, and that's why risk assessment करना होता है। सो, हर मरीज जिसको एट्रियल फिब्रिलेशन हो रहा है उसको स्ट्रोक ही नहीं हो जाएगा, ये सही नहीं, मतलब एट्रियल फिब्रिलेशन मतलब स्ट्रोक ये करेक्ट नहीं है। Atrial fibrillation with risk factor जो कि हम लोग असेस करते हैं बाय द चैडवेस स्कोरिंग, अगर वो ज़्यादा है तो आपको स्ट्रोक होने के रिस्क ज़्यादा है, तो उसको हम लोग असेस किया जाता है। उसके कुछ पैरामीटर्स है, you can go and check your own CHA2DS2-VASc score कितना आता है और उसके अनुसार आपको एंटीकोगुलेंट की ज़रूरत पड़ेगी। यूजुअली हम लोग कहते हैं कि दो या तीन से ज़्यादा रहता है तो आपको एंटीकोगुलेंट लेना चाहिए, और ये जो एंटीकोगुलेंट रहता है लाइफ लॉन्ग लेना पड़ता है। ब्लड थिनर्स एंड एंटीकोगुलेंट दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। एस्प्रिन, क्लोपिडोग्रिल और ये जो दो मेडिसिन है ये ब्लड थिनर्स माने जाते हैं, जबकि वॉरफरिन, डेबिगेट्रन, एपिक्साबेन और रिवोरोक्साबेन ये जो है एंटीकोगुलेंट माने जाते हैं। तो दोनों को मिक्स नहीं करना है, दोनों को कंबाइन भी यूजुअली नहीं किया जाता है। सो एंटीकोगुलेंट मीन्स ये सारी मेडिसिन आपको लेना है, लाइफ लॉन्ग लेना है, जिससे कि आपके स्ट्रोक ना आए, provided your risk is more. और वो रिस्क कैसे पता चलता है? चैडवेस स्कोर से। सो चैडवेस स्कोर कीजिए, हैसब्लेड स्कोर कीजिए, और हैसब्लेड स्कोर में कुछ रहते हैं कि ये सारी चीज़ें अगर आपको है तो उसको कंट्रोल कीजिए। मान लीजिए बीपी बढ़ा है तो उसको कंट्रोल कीजिए, जिससे कि आपको ब्लीडिंग के रिस्क घट जाएंगे, even you are on anticoagulant. So ये एक पार्ट हुआ। मान लीजिए ये दवा लेने के बावजूद आपको on and off atrial fibrillation आ रहा है तो क्या करना है? तो first of all atrial fibrillation को हम लोग क्लासीफाई करते हैं पैरोक्सिस्मल, परसिस्टेंट और परमानेंट। सो ये मतलब ड्यूरेशन पर रहता है, मान ले आया और चला गया अपने आप, उसको कहते हैं पैरोक्सिस्मल। अगर वो कुछ दिन रह रहा है या उसके लिए मेडिसिन की ज़रूरत पड़ रही है या डीसी कार्डियोवर्सन की ज़रूरत है, उसको कहते हैं परसिस्टेंट। और परमानेंट मीन्स आप उसके साथ रह रहे हैं, मतलब you are एट्रियल फिब्रिलेशन हमेशा चल रहा है। तो ये तीनों अलग अलग चीज़ें हैं by the time line, but as such all are the same disease. कभी भी ऐसा रहता है तो रिस्क देखना है, उसके बाद हम लोगों को इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है।
Second come the role of A F ablation means उसमें हम लोग कहते हैं कि E P study R F ablation करना है कि नहीं। सो, इसमें जो E P S R F A जो हम लोग करते हैं वो हम लोग सिम्टम्स को रिड्यूस करने के लिए, फ्रीक्वेंसी को रिड्यूस करने के लिए। It is not a curative like other diseases जो हम लोग जैसे A V N R T, A V R T या पी एस वी टी में जहाँ पर हम लोग इसको करते हैं वहाँ पर क्योर कर देते हैं, मतलब अब्लेशन कर देते तो उसके बाद पेशेंट को डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब he is totally independent of the disease, मतलब डिजीज़ उससे पूरी तरीके से निकाल दी गई है। बट एट्रियल फिब्रिलेशन में जब हम लोग एब्लेशन करते हैं आप क्योर नहीं करते, आप कंट्रोल करते हैं। जो फ्रीक्वेंसी सात बार हो रही थी हो सकता है पाँच बार या दो बार में कन्वर्ट हो जाए, लेकिन आप स्टिल डिजीज़ के साथ रहते हैं और आपका रिस्क बना रहता है और आपको मेडिकेशन लेना पड़ता है to reduce the risk of stroke. Now coming to the further, मान लीजिए आप नहीं कराना चाहते तो क्या क्या ऑप्शंस है, तो एंटी अरिथमिक्स रहते हैं, उसमें तरीके तरीके के मेडिसिन रहते हैं जो आपको डॉक्टर सजेस्ट करेगा। Still you can opt and you can continue it, that is a good option also in selected patient. अगर इसके बाद भी अगर मान लीजिए आपको बार बार हार्ट बीटिंग बढ़ जाती है तो नेक्स्ट क्या कर सकते हैं, जो कि इसका फुल प्रूफ सोल्यूशन है। मान लीजिए हार्ट बीटिंग हमेशा 160 से लेकर 200 250 तक चली जा रही है तो उसमें क्या करें, तो उसमें अगर पेशेंट एल्डरली है और मान लीजिए कि बार बार हो रहा है तो उसमें हम लोग ट्रीटमेंट बोलते हैं AV junction ablation, means upper chamber और लोअर चैम्बर को डिस्कनेक्ट कीजिए और पेसमेकर डाल दीजिए, जिससे कि हार्ट बीटिंग कभी भी फास्ट नहीं होगी, पेशेंट हार्ट फेलियर में नहीं जाएगा। So this is also one of the treatment जो कि इंडियन पेशेंट्स जहाँ पर कॉस्ट के बारे में बात होती है, क्योंकि ए एफ एब्लेशन का जो कॉस्ट होता है तीन से चार लाख के करीब मिनिमम होता है, और पेसमेकर अगर कभी भी करते हैं किसी मरीज में वो एक तरीके से फुल फुल टाइम ट्रीटमेंट होता है, एंड उसके बाद बीटिंग्स बढ़ने के चांसेस एटलीस्ट ख़त्म हो जाते हैं, and medicine will certainly prevent the stroke risk also. So they इसमें एक ट्रीटमेंट और टाइम एंड अगेन लोग हम लोगों से पूछते हैं कि left atrial appendage closure means अगर हम एंटीकोगुलेंट ले, नहीं लेना चाहते, ब्लड थिनर्स नहीं लेना चाहते तो क्या हम लोग उसको कर सकते हैं? तो हम मेरा आंसर है you should not take this option because this is not a very well established treatment. ये पूरी तरीके से अच्छा ट्रीटमेंट नहीं माना गया, इसको फर्स्ट लाइन ऑफ ट्रीटमेंट नहीं माना गया है। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये उन सेलेक्टेड पेशेंट्स के लिए लिया जाता है जहाँ पर आपका ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो या ऑलरेडी आप ब्लीड कर चुके, मान लीजिए आपको इंटेस्टाइन से ब्लीड हो गया या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग हो चुका है या ब्रेन में ऐसा स्ट्रोक जिसमें ब्लीडिंग हुआ, वहाँ पर इसको as a treatment means anecdotally we can accept it, क्योंकि हो सकता है वो ऐसा करने पर आप एंटीकोगुलेंट को हटा दें और आपको उसकी ज़रूरत ना पड़े। So it is not a very well established treatment for atrial fibrillation for preventing stroke. Medicine is always better than left atrial appendage, except in selected case what I had discussed. So in coming in, in summary, atrial fibrillation is एक रिदम डिसऑर्डर है। इस रिदम डिसऑर्डर में स्ट्रोक के रिस्क बढ़ बढ़ जाते हैं और इस रिस्क को जानने के लिए हम लोग CHA2DS2-VASc स्कोरिंग करते हैं। अगर CHA2DS2-VASc स्कोरिंग आपका दो या तीन है तो आपको एंटीकोगुलेंट मीन्स ब्लड थिनर्स, एक स्पेशल टाइप ऑफ एंटीकोगुलेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। अगर एंटीकोगुलेंट लेने के बाद भी आपके एपिसोड्स बार बार आ रहे हैं तो हम लोग एंटी एरिथमिक या आर एफ एब्लेशन करते हैं। इसमें जो आर एफ एब्लेशन या क्रायो एब्लेशन जो हम लोग करते हैं वो पूरी तरीके से क्यूरेटिव नहीं होता, ये आपको सिर्फ डिजीज़ पर कंट्रोल देता है। और इसके बाद भी अगर आपको एपिसोड्स होते रहते हैं तो हम लोग उसमें मेडिसिन पर ही रखा जाता है। अगर आप एंटीकोगुलेंट नहीं लेना चाहते हैं और या तो उसमें लेफ्ट एट्रियल अपेंडेज जो हम लोग एक डिवाइस लगाते हैं हार्ट के अंदर में, उसको ऑप्ट किया जाता है, but it is not a first line of treatment and it's उसको फर्स्ट लाइन में नहीं लेना चाहिए। अगर आपको जीआई ब्लीडिंग हुआ है या आपको ब्रेन में कहीं ब्लीडिंग वाले स्ट्रोक हुए हैं, वहाँ पर इसके बारे में किया जा सकता है। सो, ये सारी इन्फॉर्मेशन के साथ हम लोग विराम लेंगे। Next time we will again meet with some new topic. Thank you so much for watching. नमस्ते।